हालो फ्रेंज वेलकॉम टु मंत्रा इस टुटोरियल में आप सीखेंगे फाइनल कट प्रो 10 में फाइंडर से डारेक्ट किस प्रकार क्लिप एड़ करते हैं क्लिप को डारेक्ट टाइम लाइन्ट करने के लिए सबसे पहले आप फाइंडर ओपन कर लें finder open करने के लिए आपके सामने यहां डॉक होता है डॉक पर जाएं क्लिक करें यहां पर आपको finder window open हो जाएगी उसके बाद आपको यह पता होना चेक क्लिप की location कहां पर है हाँ यहां पर हमारी फूटेज है stream में अंदर यहां पर अबलब्त है यहां से आपको आप पूरी की पूरी क्लिप ताइमிलान पर ला सकते हैं यहां से एक बात और आपको ध्यान में रखनी होगी यहां से जब आप finder के through आप ड्रैक करके timeline पे add करते हैं तो आप range select नहीं कर सकते हैं पूरी की पूरी क्लिप आपके timeline पे add होगी इस बात को आप ध्यान में रखना चाहिए आप यहां से इसको drag करें drag करने के बात आप चाहें देखें यहां पर चाहें connecting clip के रूप में लाएं या appending clip के रूप में लाएं insert दो क्लिप के बीच में डालेंगे तो insert के रूप मा जाएगा यह replace करना है पहले clip को पर mouse लेकर जाएं यहां देखिए replace का option आ गया है आप यहां drop कर दीजिए drop करने के बाद हमने आपको पिछली tutorial में बताया था replace के बारे में इन replace के options का प्रियोग करके आप clip को replace कर सकते हैं यह आने गभाद ऐसा नहीं है तो आप यहां पर click कर सकते हैं यहां पर option यह है replace and add to audition. अबिशन एक sound editing का software है उसमें add करने के ली करना है तो आप इसका प्रियोग कर सकते हैं यहां से आप कैंसल भी कर सकते हैं यहां पहले से कोई क्लिप रिप्लेश option में add हो गई है कैंसल करते हैं इस प्रकार आप माउस द्वारा ड्रेक करके timeline पे clip को add कर सकते हैं चाहे वो आपकी मीडिया इवेंट ब्राउजर में हो या फाइंडर में हो फाइंडर के थुरू भी वही सारे आपसंत्र प्रियोग होते हैं जो हमने आपको पिछले इवेंट वालेम बताया था यहां ड्रैक करें और कहीं पर एड कर लें एक से ज़्यादा क्लिप को भी आप अड करके एक साथ यहां टाम लाइन पर ऐसे अपेंड के रूप में या इंसर्ट के रूप में या इंसर्ट के रूप में या रिप्लेस भी कर सकते हैं एक से धिक क्लिप को टाम लाइन पर एड किया जा सकता है इसी प्रकार यहां से भी आप एक से ज़्यादा clip को ऐसे drag करके mouse पे एक साथ append के रूप में या insert के रूप में या replace के रूप में ला सकते हैं इस प्रकार आप mouse द्वारा drag करके timeline पे clip add कर सकते हैं Thank you for watching